नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
चौदह जनवरी को Jharkhand पहुंचेगी कोरोना टीका की पहली खेप। 16 जनवरी 2021 से देशव्यापी शुरू हो रही कोरोना वायरस वैक्सीनेशन को लेकर Jharkhand भी पूरी तरह तैयार है। बता दें, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के सूत्रों के अनुसार 13 जनवरी की रात या 14 जनवरी 2021 को कोरोना वैक्सीनेशन की पहली खेप कार्गो से Jharkhand के नामकुम सेंटर में कार्गो के जरिए पहुंच जाएगी। एक आधिकारिक सूत्र ने बताया कि सीरम इंस्टीट्यूट की वैक्सीन की पहली खेप रांची स्थित नामकुम वैक्सीनेशन सेंटर में आएगी। यहां से 16 जनवरी को शुरू होने वाले वैक्सीनेशन प्रोग्राम के लिए टीका विभिन्न जिलों में भेजे जाएंगे। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand में मंगलवार से एक बार फिर से मौसम में बदलाव होगा। बता दें, इस क्रम में राज्य भर में न्यूनतम तापमान में दो से पाँच डिग्री सेल्सियस की गिरावट आएगी। इसके अलावा हवा का बहाव तेज होगा और आमजन फिर से थोड़ी ठंड महसूस करेंगे। बता दें, इस दौरान आसमान साफ और मौसम शुष्क रहेगा। ऐसा जम्मू कश्मीर में सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ का Jharkhand में प्रभाव कम होने से होगा। ओरमांझी युवती हत्याकांड में रांची पुलिस को शेख बिलाल की तलाश। रांची पुलिस ओरमांझी में हुई युवती की हत्याकांड के खुलासे के करीब है। बता दें, पुलिस को पिठोरिया थाना क्षेत्र स्थित चंदवे में रहने वाले शेख बिलाल की तलाश है। पुलिस बिलाल को पकड़वाने वाले को इनाम देने की घोषणा कर चुकी है। पुलिस ने बिलाल की तस्वीर भी जारी किया है। पुलिस का कहना है कि आरोपी के घर पुलिस गई थी, लेकिन घर में ताला बंद है। घटना के दिन से ही आरोपी पूरे परिवार के साथ गायब है। बता दें, चान्हो इलाके में रहने वाले एक परिवार ने इस बात का दावा किया है कि जिस युवती की हत्या हुई है वह युवती उसके घर की थी। युवती की दोस्ती बिलाल से थी। पलामू में पान मसाला गुटखा पर पूर्ण प्रतिबंध। पलामू जिले में पान मसाला, गुटखा एवं तंबाकू उत्पादों पर लगे प्रतिबंध को प्रभावी रूप से अनुपालन करवाने को लेकर उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी शशि रंजन गंभीर है। उन्होंने पान मसाला, गुटखा एवं तंबाकू उत्पादों पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाने को लेकर जिला में कई एंट्री पॉइंट का निर्माण करने का निर्देश दिया है। बता दें, पलामू जिले में पान मसाला, गुटखा एवं तंबाकू उत्पादों पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाने के उद्देश्य से जिले में कुल चौदह एंट्री पॉइंट बनाया गया है। रांची, दुमका, चाईबासा, पलामू में पक्षियों की मौत। Jharkhand के विभिन्न जिलों में पक्षियों की मौत का सिलसिला जारी है। बता दें, सोमवार को रांची, दुमका, पलामू, चाईबासा में लगभग अढ़ाई दर्जन पक्षियों की मौत हो गई है। बता दें, रांची में दो, दुमका में एक दर्जन के लगभग, वहीं चाईबासा व जगन्नाथपुर में सोलह पक्षियों जबकि पलामू में एक पक्षियों की मौत हो गई। बता दें, इन पक्षियों में कौआ की संख्या सर्वाधिक है, वहीं मुर्गा, मैना और बगुले की भी मौत हुई है। हालांकि बर्ड फ्लू से पक्षियों की मौत की पुष्टि कहीं भी नहीं हुई है। एहतियात के तौर पर मारे पक्षियों के सैंपल जांच के लिए रांची, कोलकाता और भोपाल भेजे गए हैं। सरकार ने एडवाइजरी जारी कर सभी जिलों को सतर्कता बरतने के लिए निर्देश दिए हैं। बताते चले कि इससे पहले जमशेदपुर में भी चार कौओं की मौत हो गई थी।
वैक्सीन से पहले एएनएम जीएनएम ने दी टीकाकरण बहिष्कार की चेतावनी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत अनुबंध पर कार्यरत एएनएम व जीएनएम ने स्थायीकरण की मांग को लेकर कोरोना टीकाकरण के बहिष्कार की चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि उनके स्थायीकरण पर सरकार वार्ता करे, नहीं तो वे मजबूर होकर कोरोना टीकाकरण अभियान को बहिष्कार करने को बाध्य होंगे। बता दें, Jharkhand राज्य एनआरएचएम एएनएम जीएनएम संघ के एक प्रतिनिधिमंडल ने सोमवार को मुख्यमंत्री आवास पर इसे लेकर मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। Subu Soren को भारत रत्न मिले मंत्री। कृषि पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल ने झामुमो प्रमुख Subu Soren को भारत रत्न देने की मांग उठाई है। उन्होंने सोमवार को पूर्व मुख्यमंत्री Subu Soren के जन्म दिवस पर उनकी लंबी उम्र की कामना करते हुए बादल ने कहा कि दिसोम गुरु ने अलग राज्य के लिए जो आंदोलन किया, उस आंदोलन को कोई भूल नहीं सकता है। बादल ने आगे कहा कि उन्होंने जल, जंगल, जमीन की लड़ाई के लिए खुद को एक धरती पुत्र की तरह आंदोलन में तपाने का काम किया है। दिसोम गुरु को भारत रत्न से नवाजे जाने की आवश्यकता है। बादल ने कहा है कि Jharkhand सहित देश की कोई भी पार्टी हो, सभी पार्टियों के नेता गुरुजी के प्रति स्नेह और सम्मान रखते हैं। खूंटी जिला जल्द उग्रवाद मुक्त होगा। प्रदेश के पुलिस महानिदेशक एमवी राव, आईजी साकेत कुमार और डीआईजी नवीन कुमार सिन्हा के साथ सोमवार को खूंटी पहुँचे। इस दौरान उन्होंने खूंटी जिला पुलिस अधीक्षक कार्यालय में वरीय पुलिस व प्रशासनिक अधिकारियों के साथ बैठक कर जिला में विधि व्यवस्था व नक्सलियों के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान की समीक्षा की। पुलिस महानिदेशक ने बीते वर्ष 2020 में नक्सलियों और अवैध अफीम की खेती के खिलाफ चलाए गए अभियान सहित जिला में महिला हिंसा और अन्य आपराधिक घटनाओं की समीक्षा की। इस अवसर पर उन्होंने उपस्थित पुलिस अधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिए। बैठक में जिला में सक्रिय नक्सलियों के खिलाफ नए साल में सफल अभियान के लिए आवश्यक रणनीति भी बनाई गई। Jharkhand में 144 नए केस मिले हैं, जबकि बोकारो जिले से एक मरीज की मौत हुई है। Jharkhand में रांची से इकहत्तर, बोकारो से बारह, देवघर चार, धनबाद चौदह, पूर्वी सिंहभूम पंद्रह, गिरिडीह एक, गोड्डा दो, गुमला दो, लातेहार चार, लोहरदगा एक, पलामू दस, रामगढ़ एक, साहिबगंज एक, सिमडेगा पाँच, पश्चिमी सिंहभूम से एक मरीज मिले हैं। Jharkhand में एक्टिव केस तेरह सौ बयासी है। वहीं Jharkhand में कुल मौत की संख्या एक हज़ार अड़तालीस है। भारत में बारह हज़ार चार सौ इक्यासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत एक लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ चौंसठ है। वहीं एक्टिव केस दो लाख तेरह हज़ार पाँच सौ चार है। Jharkhand की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने सोमवार को राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren को राजभवन बुलाकर राज्य में घट रही आपराधिक एवं बलात्कार की घटना पर अपनी चिंता व्यक्त की। उन्होंने कहा कि बलात्कार जैसी घटना से राज्य की छवि धूमिल होती है। हालाँकि मुख्यमंत्री Hemant Soren ने राज्यपाल को आश्वस्त किया कि ओरमांझी समेत अन्य मामलों में जाँच कर दोषियों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
कृषि मंत्री ने किया दावा, पंद्रह साल तक अपने पैरों पर खड़ा नहीं होगी कांग्रेस। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने राज्य में सत्ता की राजनीति को लेकर एक बड़ा दावा किया है। कृषि मंत्री के दावे से मुख्यमंत्री hemant Soren समेत उनकी पार्टी झामुमो के नेता कार्यकर्ता गदगद होंगे, लेकिन कृषि मंत्री की अपनी ही पार्टी कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता शायद ही सहमत हों। बता दें, कृषि मंत्री का दावा ही ऐसा है, अगर पूरा हो गया तो पंद्रह साल तक झारखंड की राजनीति में कांग्रेस अपने पैर पर खड़ा नहीं हो पाएगी। झारखंड में गणतंत्र दिवस पर नहीं होगी प्रभात फेरी व सांस्कृतिक कार्यक्रम। झारखंड में इस वर्ष 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस पर सिर्फ परेड और झांकियों का प्रदर्शन कार्यक्रम होगा। इस बार प्रभात फेरी और सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित नहीं होंगे। मोराबादी मैदान में गणतंत्र दिवस समारोह के आयोजन को लेकर रांची समाहरणालय स्थित उपायुक्त सभागार में सोमवार को बैठक आयोजित की गई। उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में संबंधित पदाधिकारियों को तैयारी से संबंधित आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। झारखंड में आधी हुई हज यात्रियों की संख्या। झारखंड से हज के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया लगभग पूरी हो गई है। बता दें, 10 जनवरी तक राज्य भर से मात्र 900 लोगों ने आवेदन दिया है। 2019 से इसकी तुलना करें तो आधे से भी कम मात्रा में है। बता दें, तैंतालीस फीसदी लोगों ने इस बार आवेदन दिया है। आवेदनों की संख्या के मद्देनजर ही रजिस्ट्रेशन की तारीख 10 दिसंबर से बढ़ाकर 10 जनवरी किया गया था। Subu Soren ने काटा सतहत्तर पाउंड का केक। राज्यसभा सांसद जेएमएम सुप्रीमो और झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Subu Soren का सतहत्तरवां जन्मदिन सोमवार को मनाया गया। बता दें, इस अवसर पर मोराबादी स्थित अपने आवास पर उन्होंने सतहत्तर पाउंड का केक काटा। इस दौरान उनके पुत्र hemant Soren, छोटे पुत्र बसंत सोरेन, बहू सीता सोरेन मौजूद रहे। राज्यपाल ने उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से की बात। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने राज्य में बढ़ती आपराधिक एवं दुष्कर्म की घटनाओं को लेकर सोमवार को उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन से दूरभाष पर बात की। इस क्रम में उन्होंने कहा कि हत्या तथा दुष्कर्म के मामलों में सुनवाई के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया जाए ताकि इन मामलों का त्वरित गति से निष्पादन हो सके एवं अपराधियों को शीघ्र सजा मिले। पलाश ब्रांड बना ग्रामीण महिलाओं की आजीविका का आधार, चार माह में उनतीस लाख का टर्नओवर। राज्य की ग्रामीण महिलाओं के द्वारा निर्मित उत्पादों को बाजार उपलब्ध कराने एवं उनके श्रम का समुचित लाभ उन तक पहुंचाने के उद्देश्य से 29 सितंबर 2020 को पलाश ब्रांड का शुभारंभ किया गया था। बता दें, पलाश ब्रांड संग्रहण एवं पैकेजिंग कार्य में अब तक करीब पाँच हजार महिला जुड़ी है। वहीं करीब एक लाख दस हजार महिलाएं पूरे राज्य में पलाश ब्रांड के विभिन्न कार्यों से जुड़कर अपनी आजीविका को सशक्त बना रही है। गिरिडीह में सुअर को पकड़ने में फंसा तेंदुआ। झारखंड के गिरिडीह जिले के गांवा वन प्रक्षेत्र के राजपुर गांव के पास स्थित भीमतरी जंगल में एक तेंदुआ तार से बने फंदे में फंस गया। फंदे में फंसे इस तेंदुआ की मौत लोगों के सामने ही हो गई। बता दें, वन कर्मी व ग्रामीणों के सामने तेंदुआ फंदे में छटपटाता रहा। घंटों छटपटाने से तेंदुआ पर फंदे का शिकंजा कसने लगा और अंततः तेंदुआ ने दम तोड़ दिया।
इस घटना के बाद वन विभाग ने भीमतरी गांव के ही एक व्यक्ति अर्जुन राय को गिरफ्तार कर लिया है। जमशेदपुर में अज्ञात बीमारी से 500 बकरियों की मौत। Jharkhand के जमशेदपुर मुख्यालय के पूर्वी सिंहभूम जिले के घोड़ाबांध गांव में अज्ञात बीमारी से 500 से अधिक बकरियों की मौत हो चुकी है। बता दें, यह इलाका नक्सल प्रभावित है और पटमदा प्रखंड के जोड़सा पंचायत के अंतर्गत आता है। सैकड़ों बकरियां अभी बीमारी से ग्रसित हैं। ग्रामीणों ने कुछ बीमार बकरियों या खसी को दो सौ रुपये की दर से व्यापारियों के हाथों बेच दिया है। यहाँ एक माह से यह बीमारी फैली हुई है। पलामू में फसलों को रौंदकर किसानों की मेहनत पर पानी फेर रहे नीलगाय। पलामू प्रमंडल के गांवों में नीलगायों का कहर लगातार जारी है। बता दें, नीलगायों की तबाही से प्रभावित लोगों को मुआवजा भी नहीं मिलता है। ये किसी चुपके से जान लेने वाली दवा की तरह किसानों की कमर तोड़ने का काम कर रहे हैं। बता दें, पूरे प्रमंडल में नीलगायों की संख्या दिन दोगुनी बढ़ती जा रही है। पारा शिक्षक अस्थायीकरण को लेकर 17 जनवरी को घेरेंगे विधायकों का आवास। Jharkhand में एक बार फिर से पारा शिक्षक आंदोलन की राह पकड़ने वाले हैं और इस बार की लड़ाई आर पार की होने वाली है। बता दें, पारा शिक्षकों ने आंदोलन की रूपरेखा तैयार करने के लिए गढ़वा जिले के सभी पारा शिक्षकों के साथ एक महत्वपूर्ण बैठक की। इस बैठक में यह निर्णय लिया गया कि यदि 16 जनवरी तक सरकार हमारी अस्थायीकरण की मांग नहीं मानती है तो हम 17 जनवरी से आंदोलन करेंगे, चाहे जो कुछ भी हो, हम अपना हक इस बार लेकर रहेंगे। देवघर उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी मंजूनाथ भजंत्री की अध्यक्षता में सोमवार को टॉक टू डीसी ऑनलाइन कार्यक्रम का आयोजन किया। इस दौरान जिले के सभी दसों प्रखंड के प्रखंड विकास पदाधिकारी, अंचलाधिकारी व सत्तर से अधिक सीएससी केंद्रों के माध्यम से जिले के विभिन्न पंचायत के लोगों ने उपायुक्त से ऑनलाइन मुलाकात कर अपनी समस्याओं से अवगत कराया। बता दें, इस दौरान ऑन द स्पॉट कई लोगों की समस्याओं का समाधान उपायुक्त द्वारा किया गया है। धन्यवाद। आवश्यक सूचना, यदि आप भारत की टॉप 20 प्रमुख खबर जानना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको प्रतिदिन वीडियो मिल सके। Thank you. यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर के बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य।